असलाम अलेकुम मैं हो रुही चीमा उर्दू अम्मी मैं आप सब को अपने चैनल में खुश्यामदीद वेल्कम जी आयानू कहती हूं उमीद है आप सब ठीक होंगे बच्चों को स्कूल से चुटियां है तो आपने कभी सोचा है बच्चों कि आप अपनी चुटियों को कीमती चुटियां कैसे बना सकते हैं आज मैं आपको कहानी सुनाओगी जिससे आप कीमती छुटियां इन चुटियों को बना सकेंगे तो तैयार हैं आप कहानी सुनने के लिए शुरू करते हैं हम अपनी कहानी इब्रहीम और हसन स्कूल जाते थे उस दिन स्कूल में उनका आखरी दिन था क्योंकि कल से छुटिया शुरू होने वाली थी तो उनकी टीचर ने इब्राहीम और हसन के साथ दूसरे बच्चों से कहा कि वो इन छुटियों में कोई ऐसा खास काम करें जो इस से पहले उन्होंने कभी ना किया हो और उस काम करने की वज़ा से अपनी छुटियों को आप लोग एक कीमती छुटियां बना डहें बच्चों ने टीचर से वादा कर लिया कि वो अपनी इन छुटियों को कीमती छुटियां बनाएंगे और भच्चे घर चले आए इब्राहीम और हसन ने अम्मी को बताया कि टीचर ने उनसे वादा लिया है कि सब बच्चे अपनी इन छुटियों को कीमती छुटियां बनाएंगे तो आप हमारी मदद कीजिए कि हम अपनी इन छुटियों को कैसे कीमती बनाएं अम्मी ने बच्चों की बात को गौर से सुना और उनसे कहा कि अच्छा मैं आपकी मदद करूँगी और आपको बताऊँगी बच्चों ने अम्मी का जवाब सुनकर खुशी के इसार दिया और वो शाम के वक्त बाहिर खेलने के लिए चलेगे उनके घर के करीब ही एक खुला मेदान था जहां गली मुहले के सारे बच्ची शाम को आते और वहां मिलकर फूब खेलते कभी क्रेके और कभी फुटबॉल उस दिन बच्चों ने फुटबॉल से खेला और वापिस घर आ रहे थे रास्ते में बातें करते हुए इब्राहीम ने अपने दोस जुनेब और दूसरे बच्चों से पूछा कि आप लोग इन छुटियों में कोई एक मुख्तलिफ काम कर रहे हैं जो पहले कभी न किया हो तो बच्चों ने कहा कि हमारे जिल में तो ऐसी कोई बात नहीं है तो इब्राहीम ने पूछा तो फिर आप लोग क्या कर रहे हैं तो उस में से चार बच्चों ने इब्राहीम की तरफ देखा और कहा हम स्कूल नहीं जाते दूसरे बच्चे उन बच्चों का जवाब सुनकर बहुत हैरान हुए कि ये बच्चे स्कूल ही नहीं जाते तो ये क्या करते हैं उन बच्चों ने बताया कि हमारे वालतें स्कूल की फीस अदा नहीं कर सकते इसलिए हम स्कूल नहीं जाते जब रात हुई तो इबराहिम और हसन ने बैठे हुए ये सोचा कि क्यों न हम इन बच्चों को पढ़ाएं इन छुटिनों को इस तरह से हम इस तवाल में लाएंगे उन्होंने अपनी अम्मी से इस बात का जिकर किया और कहा अम्मी हम इन बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं अम्मी अपने बच्चों का ये ख्याल सुनकर बहुत खुश हुई और उन्होंने इजासन दे दी अगले रोज अम्मी बासार गई और एक वाल्ट बोड मार कर कुछ किताबें और कौपियां लेकर घर में आई बच्चों को बताया कि ये सामान है उन बच्चों का जिसकी वज़ा से वो तालीम हासिल करेंगे तो जनाब आप मुझे बताईए कि आप अपने इंचुटियों को कैसे इस्तमाल में लाएंगे क्या ऐसा काम करेंगे कि आप अपने इंचुटियों को कीमती जुटियां बना सके अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इससे लाइक करना मत भूलिएगा मेरा चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे कर दीजिए हमारी मुलाकात इंचालल गे वीडियो के साथ होगी अपना बहुत ख्यार रखिएगा अल्ला हाफिज